स्विंग ट्रेडिंग के अंदर जो चीज मेरे को नहीं पसंद वो है वेटिंग टाइम दस से लेके 15% मूव के लिए हमें बहुत दिन वेट करना बढ़ता है कुछ दिन से लेके कुछ हफते तक अब करें क्या स्विंग ट्रेडिंग relatively easy रहता है पैसे बन जाते हैं और जो इंसान जोब कर रहा है वो जोब के साथ भी स्विंग ट्रेड कर सकता है वेटिंग टाइम को आप कम कैसे कर सकते हो और return same to same रहेगा आज मैं आपको एक बढ़ियासी study बताऊंगा सिंपल होगा और आपको वेट करनी की जोड़त नहीं हफतो तक अगर आप सिर्फ दो से लेके पांस से लेके छे दिन तक भी आप वेट कर लो ना दो से लेके पांच-छे दिन तक काफी है मतलब विदिन विक आपको टार्गेट अपना मिल जाएगा आपको strategy explain करता हूं इस सबसे पहले हम इसके setting में चलते हैं moving average के और यहाँ पर यह जो length है इसको हम करेंगे 20 यह एक month को represent करता है अब हम RSI की setting change करेंगे RSI के अंदर हमें moving average नहीं चाहिए middle band नहीं चाहिए background fill भी नहीं चाहिए यहाँ पर जो upper band है इसको हम करेंगे 60 और lower band 50 sorry 40 और हम inputs में एंगे और यह जो RSI का length है यह 14 है मैं इसको कर रहा हूं 13 13 क्यों एक fibonacci number है I hope आपको RSI अच्छे से दिख रहा है इसको मैं थोड़ा सा होगा daily का अब यहां पर आपने entry कैसे लेना है मैं आपको simple में explain करता हूं यह है 20S में ठीक है यह जो line है और यह जो line है यह 60 का है RSA का और यह जो नीचे वाला line है यह 40 का और बीच में यह RSI आपने entry का अब लेना सबसे पहले criteria है जब RSI 60 के उपर जाए तो 60 के उपर यहां पर जा रहा है ठीक है यहां पर और दूसरा step है जब price moving average के उपर हो जब हम buy करेंगे तो price moving average के उपर होना चाहिए और RSI 60 के उपर होना चाहिए तो यहां पर हमारा buy का criteria fulfill हो जाता है तो जब RSI उपर जाता है तो candle होता है यह वाला तो मैं थोड़ा सा highlight कर देता हूं यह वाला candle यह green वाला जब RSI 60 के उपर जाता है यह जो candle है इसका जो closing price है ठीक है इसके उपर जब भी candle जाता है जब भी price इसके उपर जाता है तब हमने buy घर लेना है अगर आप ध्यान से देखोगे यह जो दूसरा candle ही आना इसके उपर closing दे देता है बहुत बड़े margin से नह इसका जो closing price है यह था 223.5 यह वाला candle ठीक है अब यह जो next candle है इस candle की उपर जला जाता है इस candle का जो closing price है दो सो तीज रुपे 5 पैसे है ठीक है पचास पैसे अगले दिन जो candle है इस price की उपर जला जाता है तो हमने क्या करना है यह जो candle है ना यह जो हम trigger candle बोल लेते हैं यह इसके उपर जबी प्राइस आता है आपने एंटी लेना है चाहे वो 50 पैसे हो 2 रुपर हो या 4 रुपर हो वो फरग नहीं बढ़ता यहां पर बहुत ही छोटा सा मार जाना है सिर्फ 50 पैसे उपर क्लोजिंग हुआ है तब भी आपने एंटी लेना है ठीक है यह जो ट्रिगर क यहां पर हमने स्टोप्लोस लगाना है वह रुफली 220 बोल लेते हैं ठीक है 2234 स्वेक्षाज अमारा हो गया एं्ट्री ठीक है यह हैं अमारा एंट्री और यह स्टप्लोसिट अब यहां पर जो करोगे 8 पॉइंट का मतलब麼 ओस अक हमें यस एस कैंडल पर ही मिल जाता है सिर्फ रफली बोच सकते हैं तीन दिन के अंदर मैं एक एक्जामपल और लेता हूं यहाँ पर मैंने शेलियर राइट्स का टाइम फ्रेम सेम है डेली का ही है और यहाँ पर आप देखोगे आरसाई 60 की ऊपर चला जाता है इस केंडल पर ठीक है और प्राइस मुविंग एवर 308 ने लिए और इसका जो प्राइस है 408 ओ जिर्डा तो जब भी प्राइसिका उपर जाता है हमने ले लेनामाल लेते हैं मैं इधर हम यह उपर अट उंद्या में लेते हैं इस केंडल पर जोग सकते हैं कि इसके उपर केंगरते हूं राउंड नम्मर लेते हैं 420 ठीक है इसका जो closing price है यह है 420 हम इस पर entry लेंगे इसका जो लोग था यह है 388 तो 420 में से 388- करते हैं तो वो होता है 32 points यह होगा हमारा stop loss और इसका हमने करना है double target मतलब 64 अब हम आगे देखते हैं इस candle का जो आई है वो है 502 तो सिरफ तीन दिन के अंदर जो हमको इसमें points मिलते हैं वो तकरीबन है roughly नमबर लेता हूँ 80 points ठीक है 80 points हमको सिरफ तीन दिन के अंदर मिल जाता है और जैसे हमें अपना डालेर मिलता है हमने exit कर जाना है हमने wait नहीं करना है जैसा कि मैंने आपको बोला था दो से लेकर चार दिन या छे दिन के अंदर आपको target मिल जाया करेंगे आपको हफ्तों wait करने की जोर्त नहीं है हर strategy काम करता है बस आपको दो चीजों का ध्यान रखना होता है कि कि strategy का कब use करना है और कब नहीं करना है बागिया मेरे से प्रिएन बॉक्समें